संसार में बहुत injustice है,
हम्म।
ठीक है, और जिसको जस्टिस देना चाहिए वो देता नहीं है।
हम्म।
तो जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं, नीचे वाले को इंसाफ मिल नहीं रहा है।
हम्म।
बेटे ने मार दिया, दो लोगों को उड़ा दिया, उधर उसका ब्लड सैंपल बदल गया, सब कुछ बदल गया, अदालत से छूट गए।
हम्म।
ड्राइवर पकड़ा गया।
तो इतने लोगों के साथ injustice हुआ पड़ा है कि अगर उनको ये पता चल जाएगा कि इंसाफ है ही नहीं तो कूट देंगे वो।
हाँ हाथ में हथियार उठा लेंगे।
बिल्कुल सही बात है।
ईश्वर जो भी है सबका ईजाद किया गया था कि वो उनको कहता अरे यहाँ नहीं हुआ वहां तो होगा।
हम्म।
वहाँ तो होगा।
कर्मा है घूम फिर के आए।
कहीं तो होगा।
अब बेस्ट लगता है।
तो God का आविष्कार किया गया और उनको दिया गया
हम्म।
कि देखना उसके घर में देर है, अंधेर नहीं है।
अंधेर नहीं।
तो वो आदमी मान लिया कि हमको हमको कूटे हो ना तुम लोग,
God
हम्म।
ठीक है, हाँ मजबूत हो तो तुमसे लड़ नहीं सकते, जज इंसाफ नहीं देगा, हम तुम्हारी जाति वाले हैं नहीं, हम हैं गरीब, हम हैं पिछड़े, हमको तुम कूट के जा रहे हो ना, तुमको ऐसे ही कूटेंगे वहां।
God देख रहा है। हाँ। अच्छा ये हमको ये समझ कि God सब कुछ देख रहा है तो रोके काहे नहीं देख रहे थे?
अरे God कैसे कैसे एक बात बताओ, सब कुछ देखने लायक है? कोई भी आदमी जो इतना बढ़िया कुछ किया है, अगर आप सब कुछ को बढ़िया बोलते हो, दुनिया बनाईस,
हम्म।
हम्म, हाँ,
आदमी बनाईस, पेड़ पौधा बनाईस, गुलाब का फूल भी वही बनाईस, और अत्तर भी,
सब कुछ।
हम्म।
वो आदमी आप पॉटी कर रहे हो, आपको देखेगा?
गुस्सा कर रहे हो साले कहाँ कहाँ आ रहे हो?
काहे देखेगा? हाँ, कुछ लोग कहते हैं हर कुछ देखता है, वो हर जगह मौजूद है।
हाँ।
अब हर जगह क्यों रहेगा इतना बढ़िया आदमी?
पता जमशेद
जैसे जैसे बिग बॉस में आदमी को अच्छा लगता है सब कुछ देखे लेकिन बाथरूम में तो वहाँ भी कैमरा नहीं होता।
हाँ,
नहीं नहीं मैं भाई नहीं God हर जगह है मान लो।
हाँ आदमी सब कुछ देखता है वहाँ पे क्या लड़ाई झगड़ा हो रहा है।
अब जमशेद चार दिन से परेशान है हगे कहाँ? <laughs> God हर जगह है।
God हर जगह नहीं होता। God मेरे हिसाब से था।
अच्छा था।
अभी देखो मैं कॉम्प्रोमाइज कर लिया,
हाँ।
अच्छा आपने किया?
ऐसे ऐसे मैं मानता हूं कि सब कुछ कैसे होता है। जैसे मैंने इसको धक्का दे दिया तो ये गिर गया, तो
हम्म
हम्म।
मैंने दिया है, ठीक है।
हम्म ठीक है।
लेकिन नहीं, अगर ये एक असंतुलित जगह पे होता, रैंडम जगह पे होता,
अगर ये बच जाता। हम्म।
अब पकड़ लेते आप।
तो कभी नहीं, मैं नहीं होता, कभी सिर्फ हवा आती और इसको गिरा देती। एक पत्थर होता है जो 500 साल से पहाड़ पे ही लुढ़का होता है, लेकिन वो घिसक घिस खिसकता है सिर्फ point one M M every year. 500 साल में एक दिन वो गिर जाता
हम्म।
है ना।
बिल्कुल।
तो सब कुछ ऐसे बना। लेकिन चलो मान लो कि कैसे हुआ होगा।
इजाद।
हाँ तो मैंने थ्योरी लगाई।
हम्म।
यार इतना सब कुछ लोग बोलते हैं गलत थोड़े ना बोलते हो।
कुछ तो होगा।
हाँ, तो स्वर्ग टाइप जगह थी
अच्छा।
और अपने अपने से बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट लोग थे वहाँ। Switzerland में हमने बनाया लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर जिसमें हम God particle ढूंढ रहे हैं कि दो एनर्जी को तोड़ने से बिग बैंग विस्फोट हो सकता है क्या?
ढूंढ रहे हैं।
तो वो लोग भी बैठे थे खुराफाती मन तो वो लोग भी कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। तो हो गया बिग बैंग उसमें वो तो मर गए मगर एक नया यूनिवर्स बन गया। अब उसमें भी बिलियंस ऑफ़ ईयर्स बाद एक टैडपोल टाइप की इधर उधर सिंगल सेल से जो है इंसान भी बने।
अच्छा। पर ये क्यों कहा आपने कि वो हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है? इसका क्या प्रूफ?
अभी हम तक हम डिस्ट्रॉय नहीं कर पाए इस वाले को।
<laughs> अच्छा।
हमारा लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर लगा हुआ है बनाने में विस्फोट ही नहीं हो रहा। हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट थे। देखो इंटेलिजेंट लोग ही तो
रूल करते हैं। एक्सपेरिमेंट करते हैं।
खत्म करते हैं सब कुछ।
हाँ वही।
हाँ एक्सपेरिमेंट करने में मिस्टेक होता है ना। नहीं करोगे तो नहीं होगा।
गलती से मिस्टेक कर दी है।
जैसे टाइगर लोग ना इस दुनिया के अभी क्लाइमेट चेंज है कोई ब्लेम करता है उनको?
हम्म।
नहीं करता ना। गायों को करता है कि हवा छोड़ती है।
हम्म। ऑक्सीजन निकलता है।
नहीं नहीं। वो कहते हैं कि वो जो भी है फ्लैटुलेंस गायों का गैस बनता है पेट में वो छोड़ती हैं और उससे भी क्योंकि हम उसको गायों को खिलाते हैं फिर वो ऐसा लोग ब्लेम करते हैं।
कार्बन डाइऑक्साइड। हाँ।
पर ज़्यादातर क्लाइमेट चेंज का ब्लेम आदमी अपने ऊपर लेता है कि हम गाड़ियाँ चला रहे हैं हमारे यहाँ एनटीपीसी का थर्मल पावर प्लांट है उससे धुआँ निकलता है एसी चलता है उससे फलाने कोई गैस निकलती है।
हम्म।
हिमालय पर्वत को चांदनी चौक बना दिया आजकल।
हाँ तो ये सब काम इंटेलिजेंट प्राणी करते हैं।
हम्म।
और ब्लेम करेंगे दूसरों को
बाकी जितने पौधे वौधे पेड़ पक्षी हैं वो एंजॉय कर रहे हैं लाइफ। उनको भी पता है ग्लोबल वार्मिंग उनका रोल क्या है या मतलब हमारा कितना है।
हम्म।
लेकिन वो हमको नहीं वो हमको बता नहीं रहे कि भाई तेरी गलती नहीं है काहे को अपने आप को ब्लेम कर रहा है?
पर कंप्लेन नहीं करते हैं।
तू कितना बड़ा है भाई कि तू क्लाइमेट चेंज ले आया। तेरी औकात क्या भाई साहब? हाँ टॉयलेट में तो तुम डर रहे हो कि कोई देख रहा है।
<laughs>
तो वो है।
ठीक है मगर अगर God पे यकीन है किसी का तो अच्छी बात है।
हम्म, नहीं नहीं यार
उसमें क्या है कि आपको डिप्रेशन नहीं होता आपको
हम्म वो
जमान
लगता है कि
डरा रहेगा
बिल्कुल।
कोई है हमारे पीछे जो हमें देख रहा है।
इंसानियत से भरोसा उठ चुका किसी पे तो रखोगे।
किसी पे तो रखोगे सही।
वरना आप कातिल हो जाओगे।
हम्म। नहीं मगर ये बात सही है कि मेंटल हेल्थ उन लोगों की अच्छी रहती है।
जमशेद
मैंने देखा है उन बुज़ुर्गों को जिनका बहुत यकीन है ऊपर वाले पे God पे आप उनसे पूछे तो उन्हें बहुत कोई फ़िक्र नहीं है आने वाले कल की।
नहीं उसका थ्योरी है यार। जब आप पचास साठ साठ तक होते हैं तो खूब जैसे बाईस में जवानी चढ़ती है ठीक है, तीस में स्वभाव पे चढ़ती है, पैंतीस से धीरे धीरे ढलान की तरफ़ बढ़ती है, साठ तक आते शांत हो जाते हैं।
हाँ।
फिर आपसे बात करने, जैसे सत्तर साल के आप हो गए, आपसे बात करने वाला कोई नहीं, पका रहे हैं आप, कोई बैठेगा नहीं आपके पास, तो आपको ऐसा लगता है कि अब आप God के तरफ़ बढ़ते हैं, तो उनको शांति मिलने लगता है, उनका टाइम पास है वो।
हम्म। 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 हम्म।
और ये मानते हुए कि इससे मुझे God जो है ऊपर बढ़िया वाला मस्त कमरा एसी लगा करके देंगे, सारे गुनाह वुनाह माफ़, कॉर्नर प्लॉट भी मिल जाएगा, और पढ़ेंगे तो विला मिल जाएगा, और ज़्यादा करेंगे तो हवेली मिल जाएगा।
कॉर्नर प्लॉट
इस तरीके से चलता रहता है। उसमें भी एक है God के जो वो होते हैं रिश्ते नहीं यार, वो जो नीचे ठेकेदार, वो वो भी कहते हैं कि अगर तुमने मुझसे, अगर तुम मेरे वो हो गए फ़ैन हो गए या मेरे वो हो गए, क्या बोले जाए, कार्यकर्ता, बिलीवर, वटेवर, तो हश्र के दिन, मतलब जब कयामत आएगा तो मैं ही <laughs> तुम्हारे गुनाहों को माफ़ करा दूँगा।
फरिश्ते। अच्छा। बिलीवर। हाँ हाँ हाँ।
वाह क्या आइडिया है बॉस।
अरे वाह।
नहीं नहीं पर इंडिया में चल जाता है ना। <laughs> यहाँ पे होता है कि तुम करवा भी लोगे तो कैसे करवाओगे? अरबी तो तुमको आती नहीं।
नहीं उसका उसका निकाल लिया उन्होंने कहा है कि वहाँ सब पहुँचेंगे सबको आ जाएगी।
अभी रीस
अच्छा।
हाँ ये ये सिस्टम है
ये सिस्टम है। अभी कुछ दिन पहले ताऊ के सामने मेरे आंख में अभी भी इन्फेक्शन है, गंगा में डुबकी मारते आँख खोल के साफ हो जाएगा।
हम्म।
असल इन्फेक्शन से महीना भर हो गया इन्फेक्शन से परेशान है।
अच्छा। गजब है।
तो लेकिन यकीन God पे करना अच्छी बात है, उससे हमारे समाज में डर बना रहता है।
हम्म।
सौ में से दो आदमी गुंडे, क्रिमिनल, रेपिस्ट, जिस तरह चोर उचक्के निकलते हैं, 98% वो डर में नहीं करता है कि God सब कुछ देख रहा है।
गलत है। आदमी अंदर से
नहीं नहीं मुझे लगता है वो दो परसेंट करता है इसलिए कि उसको God पे भरोसा है। माफ़ करवा लूँगा।
ये हश्र के मैदान में तो माफ़ हो ही जाएगा।
हाँ जब जस्टिस होता है ना तो कोई नहीं करता है। जस्टिस होता है तो हर आदमी को रहता है कि नहीं इंसाफ यही मिलने वाला है बस डंडे पड़ेंगे। लेकिन जो बहुत कमा लेते हैं ना उनको ये रहता है कि अरे कोई बात नहीं है करवा लेंगे।
हम्म।
करो।
चलिए तो
जितने जैसे आ, घर में आपके, जैसे आपकी अम्मी नहीं है, मेरी भी नहीं है, तो जब दान करते हैं आप कोई भी चीज़ तो उस पर नाम लिखा रहता है। और ये कहा जाता है, जैसे कुरान शरीफ आपने दी मदरसे में, कि जितनी उस पर पढ़ाई होगी इसका सारा सवाब आपकी अम्मा को जाएगा। तो आप देते हैं। पंखा आपने दिया, जो हवा लगेगी और जो लोगों को आराम मिलेगा उसका सवाब आपकी अम्मा को मिलेगा। वाटर कूलर दिए, जो ठंडा पानी पियेंगे कलेजे को सुकून पहुंचेगा, वो दो आपकी अम्मा को लगेगा। आपने फलाना क्या ये आप सब सब आपका।
लेकिन वो God की उपयोग रिलीजन की तो उतनी नहीं God की उपयोगिता जो आपने बोली ना वो है। एक काउंसलर जो इसको बोलते हैं अभी हम
हम्म
हाँ
साइकोलॉजी वाले कि किसी से मिल
हम्म
थेरेपी लेते हैं आप। हाँ हम्म
लो आजकल है ना एंजाइटी बहुत हो रही है तो किसी से मिल लो।
हम्म।
यार पहले के ज़माने में सब पढ़ाई नहीं होती थी
तो मौलाना लोग और पंडित,
तो मिलते किससे? तो उसमें कम से कम आदमी को एक सोलेस होता था
हम्म
हाँ
कि जंगल में अगर अकेले छूट गए हैं तो शेर से बचा कौन सकता है? ऊपर वाला ही।
हाँ बिल्कुल।
वो एक हिम्मत बांधने के लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पहले यार कुछ पता भी नहीं था ना क्यों होता है।
हम्म।
आईएमडी तो था नहीं कि आज शाम में कड़ाके की बारिश होगी और ये होगा होगा।
बारिश होगी या
उस समय अचानक कुछ हो जाता तो उसको लगता था यार जो भी हो रहा है, क्योंकि ऊपर से होता है सब कुछ, नीचे से पता नहीं चलता है।
जी।
तो ये एक ही उपयोगिता तो थी और वो बनी रहेगी बहुत सारे लोग।
बिल्कुल थी।
और कभी जाएगा नहीं ये फॉरएवर है।
हम्म?
जब तक
ये लंबा है ये।
नहीं नहीं, आदमी ढूंढ लेता है फिर, नहीं तो इंसाने को भगवान बना देता।
इंसान रहेंगे।